दोस्तों आईपिल की सबसे सफल फ्रेंचाइजी में से एक मुंबई इंडियन्स हमेशा ही अपने खिलाडियों के सपोर्ट के लिए जानी जाती है और एक बार फिर से इस टीम के कप्तान रोहिश शर्मा पार्तिय टीम के सर्वस्रेश्ट आल राउंडर को आईपिल की अपनी टीम में शामिल करवा सकते हैं आपको बता दे कि अपने मद्यक्रम को और भी ज्यादा मजबूत बनाने के लिए रोहिश शर्मा ऐसा कदम उठा सकते हैं तो चलिए हम आपको बताते हैं उस खिलाडी के बारे में लेकिर उससे पहले आपको क्या लगता है रोहिश शर्मा और युवरास सिंग में से बहतरीन खिलाडी कौन है आप अपनी राय हमें नीचे दिये के कमेंट सेक्शन में जरूर बताईएगा दोस्तो साल 2022 का IPL बेहत रोमान चक होने वाला है और इस बार के IPL में हमें आठ नहीं बलकि 10 ती में हिस्सा लेती हुई नजर आएंगी वहीं BCCI ने इस बार मेगा आउक्शन का भी ऐलान किया है जिसके लिए सभी IPL की फ्रेंचाइजी अपनी अपनी टीम बनाने के लिए कबर कश चुकी है वहीं IPL की सबसे सफल फ्रेंचाइजी में से एक मुंबई इंडियंस ने अपने चार महतपूर खिलाडियों को रिटेन कर लिया है लेकिन उसके बाद भी वो कुछ और खिलाडियों को मेगा आउक्शन से पहले ही अपनी टीम में शामिल कर सकती है जी हां दोस्तों आपको बता दें कि मुंबई इंडियंस के कप्तान रोहिश शर्मा भारतिय टीम के धाकड आलराउंडर रहे युगराज सिंग को अपनी टीम में शामिल करवा सकते हैं आपको बता दें कि युवराज सिंग पिछले काफी समय से क्रिकेट के मैदान से दूर हैं जब से उन्होंने अंतराश्टे क्रिकेट से सन्यास लिया है उन्होंने कोई मुकाबला नहीं खेला है हलाकि उन्होंने पिछले साल हुए लीजेंड क्रिकेट लीग में धमाकेदार प्रदर्शन करते हुए इंडिया की टीम को चैंपियन बनाया था और सभी को ऐसा लगने लगा था कि वो एक बार फिर से अपने बल्ले का जलबा आईपियल में भी दिखा सकते हैं लेकिन उन्हें किसी भी टीम में शामिल नहीं किया गया लेकिन अब एक बार फिर से ऐसा लगता है कि साल 2022 की आईपियल में आईपियल के सबसे सफल फ्रेंचाइजी मुंबई इंडियन्स में शामिल हो सकते हैं इससे पहले मुंबई इंडियन्स का हिस्सा रह चुके हैं जिसमें उन्होंने एक मुकाबले में धमाकेदार प्रदर्शन करते हुए बारतिय टीम के सर्वस्रेश्ट स्पिनर युजवेंदर चहल के तीन गेंदो पर तीन चक्के लगाकर अपने पुराने दिनों की याद दि जादा है क्योंकि वो बल्लेबाजी के साथ साथ महतरीन स्पिन गेंदबाजी भी करते हैं और वहीं उनके अनुभव का भी फाइदा मुंबई इंडियन्स के खिलाडियों को काफी मिलेगा जसके चलते ये फ्रेंचाइजी युवराज सिंग को अपनी टीम में शामिल कर सक तो दोस्तों आपको क्या लगता है साल 2022 के आईपियल में युगराज सिंग मुंबई इंडियन्स के लिए खेलते हुए नजर आएंगे या नहीं आप अपनी राय हमें नीचे दिये के कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर दीजेगा और ऐसी शांदार खबरों के लिए ह हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजेगा धन्यवाद